वेल्कम बैक तो दे चैनल एवरिवन आई होप यू गाइस यू दूइंग एपसलूटली फाइन गूगल ने बनाया है Android Operating System जिसे Stock Android कहां जाता है लेकिन दूसरी कमपनी इसमें थोड़े बहुत modification करके उसके उपर attractive screen डाल देती है और उसे Stock Android से different कर देती है जिसे हम Custom UI कहते हैं जैसे के Honor का EMUI, Asus का ZenUI, Xiaomi का MiUI, Samsung का TouchWiz और Oppo का Color OS, Vivo का Fun Touch OS या फिर OnePlus का Oxygen OS ऐसा तो क्या है ये सब Smartphone Company Stock Android से different रहती हैं तो जो Google है वो Stock Android को बनाती है जो Open Source होता है जिसके वज़े से दुनिया का कोई भी इनसान उसे अपने फॉन में इंस्टॉल करके Free में चला सकता है लेकिन उसे अपने फॉन में Google की Apps डालनी है जैसे के Google Play Service डालनी है या फिर Google का Play Store तो उसके लिए उसे Google को royalty देनी पड़ती है तो इसी चीज़ों से Google कमाती है और जो दूसरी Smartphone Company है वो अपने हिसाब से extra features एड़ कर देती है जो आपको normally Stock Android Smartphone में ऐसे features देखने को नहीं मिलते हैं और ये extra features आपको काफी ज्यादा अलग user experience प्रोवाइड करते हैं तो यही वो custom UI हैं जिसकी मदद से company दूसरी company से अपने अलग impression जमा सकती है market में कहीं बार तो हमें custom UI में ऐसे features देखने को मिलते हैं जो हमें stock Android में देखने को नहीं मिलते हैं जैसे के हम बात करें तो हमें MIUI में आपको काफी सारी theme मिल जाती है, font मिल जाते हैं, आप icon को भी change कर सकते हो अ लेकिन जो custom integrated screen होती है ना उन्हें इस तरीके से design किया जाता है ताकि ये सब चीज़े अच्छे से काम कर पाएं और दूसरी app उसके साथ disturb ना हो, इसके अलावा custom screen में कई सारे internal changes भी होते हैं जिसे के Android का जो RAM management है उसके अंदर improvement किया जाता है, उसके अलावा आपके phone में जो app हैं वो जल्दी load हो जाए, animation की speed को भी change किया जाता है, overall आपको एक अच्छा सा experience देखने को मिल जाए, तो ये सब सारी चीज़े करती हैं, company अपने custom UI में, अपने smartphone में, और अभी के जो latest mobile आते हैं, उसके अंदर हमें AI का integration देखने को मिलता है, जैसे के Asus का Zenfone 5Z कुछ दिनो पहले launch हुआ था, उसके अंदर हमें बहुत सारे AI के features देखने को मिले थे, AI की मदद से ये smartphone आपके uses patterns को analyze करते हैं, और आपका जो phone का system software है, उसे अच्छी तरीके से optimize करता है, जिसकी वज़े से आपको एक अच्छा user experience देखने को मिल जाता है, smartphone company का custom UI देने का जो main reason है, वो इसकी company का smartphone user है, वो दूसरी company के smartphone पर switch ना करें, जैसे के आपको Xiaomi के MIUI के custom skin की habit हो गई है, तो बहुत ही कम chance होते हैं, आप Honor के EMUI skin पर switch करें, तो ये भी एक advantage होता है custom skin का smartphone company के लिए, और कुछ smartphone company stock Android भी देती है, क्योंकि stock Android की भी बहुत सारी demand है, जिसके अंदर आपको pure Android का experience देखने को मिलता है, जैसे के हाल ही में launch हुआ Xiaomi का Mi A2, Nokia का 6.1+, जो stock Android पर run करते हैं, अब stock Android का benefit ये है, आपको regularly Android update मिलती है, security pages के update मिल जाते हैं, इसके अलवा stock Android का use करना भी बहुत ही आसान है, stock Android phone में कोई भी फाल्तू के features नहीं मिलते हैं, clean interface मिलता है, जिसकी वज़े से आपका phone lag नहीं होता, और battery backup भी आपको ज्यादा देखने को मिलता है, और जो ये custom skin होती है ना, उसके अंदर आपको regularly Android update नहीं मिलते, उसके अंदर आपको सिर्फ custom UI के update ज्यादा देखने को मिलते हैं, इसके अलावा एक और custom UI का decide advantage है, ये जो custom UI होते है ना वो ज्यादा complicated हो उसके अंदर कई सारे ऐसे features होते हैं जो normally user use भी नहीं करता, और ऐसे में stock Android ज्यादा अच्छा रहता है, इसलिए ज्यादा दा लोग stock Android को पसंद करते हैं, simple जिने ज्यादा से ज्यादा features पसंद हैं और इन्हें Android update से कोई फरक नहीं पड़ता, उन्हें ज्यादा से ज्यादा लेकिन जिन लोगों को ज्यादा से ज्यादा features नहीं चाहिए, basic simple advanced UI चाहिए जरूरत के हिसाब से और software update भी regular मिले, तो उन लोगों के लिए हैं stock Android, बाकि आप क्या use करते हैं stock Android या फिर custom UI, ज़रूर बताना comment section में उम्मीद हैं आपको इस वीडियो से कुछ help मिली होगी, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हैं तो वीडियो को like कीजिए, share कीजिए दोस्तों के साथ, और subscribe कीजिए चैनल को, साथ में प्रेस कीजिए bell icon को, ताकि आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो, thanks for watching, मिलते हैं एक ने इंटरिस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए खयाल रखिए अपना और अपने चाहने वालों का